हेलो दोस्तों, क्या आपका भी फोन चोरी हो गया है? तो आपके लिए यह वीडियो बहुत काम की है। आप भी परेशान हैं, आज की इस वीडियो में चोरी हुए Phone को ढूंढ कर दिखाते हैं। हाँ, एकदम सही सुन रहे हैं आप, चोरी हुए Phone को भी आप पता लगा सकते हैं कि कहाँ है। आप स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो को देखें और आप भी अपने मोबाइल को चोरी होने से बचा सकते हैं और चोर को पकड़ सकते हैं। लोकेशन के साथ फोटो, इमेज सब चीज आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को देखें।
आप देख सकते हैं, सबसे पहले जब चोर आपका फ़ोन चोरी करता है तो क्या करता है, या तो वो फ़ोन को स्विच ऑफ कर देता है या पासवर्ड खोलने की प्रयास करता है। ठीक सेम इसी तरह से आप देख सकते हैं, हम आपको वीडियो में स्टेप बाय स्टेप करके दिखा रहे हैं। ऐसे फ़ोन चोरी करने के बाद वो या तो स्विच ऑफ करेगा या पासवर्ड को डालकर ऑन करने की, खोलने की फ़ोन को कोशिश करता है। जैसे आप देख सकते हैं, जैसे ही वो फ़ोन को खोलने की कोशिश करेगा हमारे पास ईमेल आ जाएगा और उसका फ़ोटो आ जाएगा। जैसे अभी हम लाइव प्रूफ करके दिखा रहे हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी हम चेक किए और ये फ़ोटो जीमेल पे मेरा चला आया। ये कैसे हुआ आपको शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो में बने रहना और बताने वाले हैं। सबसे पहले आपके पास ये एक एप्लीकेशन होनी चाहिए जिसका नाम है क्रूक कैचर। ठीक, ये इंस्टॉल कर लीजिए। उसके बाद आप इसमें जो सेटिंग है उसको करना है। आप देख सकते हैं स्टेप बाय स्टेप हम यहाँ सेटिंग दिखाने वाले हैं आपको। सबसे पहले ईमेल अपना डाल लेना है, वो ईमेल जिस पे आप फ़ोटो चाहते हैं। जैसे ये फ़ोन चोरी हो गया तो इस पर कोई और ईमेल देंगे जो दूसरे फ़ोन में लॉगिन हो और उस पर मेरा चोरी हुआ चोर का फ़ोटो चला जाए। ठीक, उसके बाद ये डिवाइस नोटिफिकेशन ऑन रखेंगे। ठीक है, आप देख सकते हैं जैसे ये जो भी खोलेगा उसका फ़ोटो बहुत सारा, जो भी जितनी बार खोलेगा उसका फ़ोटो आ जाएगा। ठीक, यहाँ पे देखेंगे टेक फ़ोटो मतलब कितने अटैम्प्ट में फ़ोटो खींचनी चाहिए, तो एक ही रखना है क्योंकि एक ही बार में फ़ोटो उसकी आ जानी चाहिए, नहीं तो दो तीन अगर रखते हैं तो चार पाँच बार अगर फ़ोन को खोल लेगा उसके बाद ही आपके पास फ़ोटो मिलेगा। ठीक, तो हम एक इसको एक ही रखेंगे। ठीक है, उसके बाद आप देख सकते हैं फुल स्क्रीन पे चलते हैं। ठीक, टेक पिक्चर में जाकर ये लोकेशन को हमेशा ऑन रखना है ताकि फ़ोन कहाँ है इससे ये पता लगेगा। और कैमरा जो फ्रंट कैमरा है ये कैमरा को फ्रंट पे सिर्फ रखना है, ठीक, बैक में नहीं रखना है ताकि कोई भी पासवर्ड खुलता है तो फ्रंट कैमरा से खुलता है तो उसका फ्रंट कैमरा से फ़ोटो आ जाए। ठीक, उसके बाद फिर से आपको चेक करके पूरा सेटअप करने के बाद चेक करके दिखाते हैं। जैसे फ़ोन चोरी हुआ, उसके पास फ़ोन गया, अब वो करेगा क्या, या तो फ़ोन को स्विच ऑफ करने की कोशिश करेगा या वो किसी भी तरह से पासवर्ड डालकर खोलने के प्रयास करेगा। तो आप कैमरा पर देख सकते हैं उसका फ़ोटो ऐसे खींच चुका है। ठीक, अब हम लॉक ऑन करते हैं। ठीक, अपना फिंगर से ऑन कर लेते हैं। ठीक, जैसे ऑन कर लेंगे हमारे पास आप देख सकते हैं इसी फ़ोन में जीमेल जो डाले हुए हैं उस पर मेरा फ़ोटो, इसका फ़ोटो आ गया। लेकिन ये जीमेल आईडी किसी और भी फ़ोन में लॉगिन होनी चाहिए ताकि वहाँ भी फ़ोटो आपका पहुँच जाए, क्योंकि ये फ़ोन तो चोरी हो गया तो फिर दूसरे फ़ोन पे आपका फ़ोटो, जीमेल, लोकेशन सब चीज़ चला जाए। आप देख सकते हैं लाइव प्रूफ हमारे पास लोकेशन भी है, कहाँ पे ये फ़ोन है, आप लोकेशन भी देख सकते हैं जूम करके पूरा कि मेरा फ़ोन कहाँ पे है, आप लाइव प्रूफ देख सकते हैं।
अगर इसी तरह के मेरे और भी वीडियो को देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इस वीडियो को लाइक कर दे। फिर से मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।